वीडियो लाइक ज़रूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज़ ये वाला FREE telegram चैनल ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
फ्रेंड्स, मेरा नाम है वैभव और आप लोग देख रहे हैं UPPSC best online coaching YouTube channel. दोस्तों, यहाँ पर हम हिस्ट्री, ज्योग्राफी और इकोनॉमिक्स तीन सब्जेक्ट को पैरेलली कवर अप कर रहे हैं एमसीक्यू के माध्यम से, जो कि प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं लोक सेवा आयोग की तरफ से। सो यहाँ पर विद एक्सप्लेनेशन चलेंगे, व्याख्या के साथ में चलेंगे। सो अगर आप लोग अभी तक नहीं जुड़े हैं चैनल से, तुरंत जुड़िए। और टारगेट है हमारा पीसीएस 2024, इसी के पॉइंट ऑफ व्यू से सारी मशक्कत करी जा रही है। प्रीवियस वीडियोज़ को भी ज़रूर देखा करिए और हर एक वीडियो को कंप्लीट देखिए, ये बड़ा ज़रूरी है। अपने माइक्रो नोट्स पैरेलली बनाते हुए चलिएगा, धीरे धीरे आप करेंगे तो आप देखिए, अगर हर वीडियो के अंदर हम 10-15 क्वेश्चन लेके भी चलते हैं तो महीने में 300 क्वेश्चन हो जाते हैं और अगले 12 महीने में ऑलमोस्ट 3600 क्वेश्चन यहाँ पर हम लोग कवर अप कर जाएंगे। तो हमारा टारगेट यही है कि 3000 प्लस क्वेश्चन हिस्ट्री के, ज्योग्राफी के और इकोनॉमिक्स के, हर एक सब्जेक्ट में 3000 से ज़्यादा क्वेश्चन जो अभी तक सारे के सारे जो पूछे गए हैं वो भी कवर अप हो जाएंगे। उसके अलावा जो आ सकते हैं उनको भी हम आगे कवर अप करेंगे। सो आइए शुरू करते हैं आज के इस सेशन को। पहला यहाँ पर क्वेश्चन है कि भारत में सार्वजनिक क्षेत्र के कार्यों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। पहला है सार्वजनिक उपयोगिता संसाधन प्रदान करने के लिए, सही बात है। दूसरा, सामाजिक और आर्थिक ऊपरी पूंजी का निर्माण करने के लिए, दिस इज ऑल्सो करेक्ट। तीसरा है आपका संतुलित क्षेत्रीय और क्षेत्रीय विकास सुनिश्चित करना, दिस इज ऑल्सो करेक्ट। इसके बाद बात करें हम समतावादी लक्ष्यों का लक्ष्यों को प्राप्त करना, तो ये भी सही है, यानी कि चारों के चारों हमारे क्या हैं, सही हैं कि जो सार्वजनिक क्षेत्र के कार्य हैं उसके संबंध में ये सारी बातें यहाँ पर सही हैं, इसीलिए करे जाते हैं। सो आंसर हमारा क्या आएगा, 1 2 3 एंड 4, यानी कि ऑप्शन सी जो होगा वो सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, इस क्वेश्चन में आपसे यहाँ पर पूछा गया है कि निम्नलिखित कथनों पर आप ध्यानपूर्वक उनको विचार करें या फिर उन्हें पढ़ें। पहला स्टेटमेंट है कि भारत के सार्वजनिक क्षेत्र में बुनियादी और भारी उद्योग हैं। दूसरा, सार्वजनिक क्षेत्र के सभी उद्योग लाभोन्मुख हैं। तीसरा, सार्वजनिक क्षेत्र के उद्योगों में नौकरी सुरक्षित होती है। आपको बताना है कि कौन सा है जो कि यहाँ पर सही है। अब देखिए, अगर हम बात करें किसकी, पहले स्टेटमेंट की, भारत के सार्वजनिक क्षेत्र में बुनियादी और भारी उद्योग है, तो ये वाली बात तो सही है, ठीक है। सार्वजनिक क्षेत्र में सभी उत्तर प्रदेश पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं, आप आरओ की तैयारी करना चाहते हैं, बीईओ की तैयारी करना चाहते हैं, इन तीनों एग्जाम की अगर आप तैयारी करना चाहते हैं तो studyforcivilservices के कोर्सेज को आप ज्वाइन कर सकते हैं कंप्लीट तैयारी के लिए। ये वन स्टॉप डेस्टिनेशन है, यहाँ पर आपको सब कुछ मिलेगा, जिसमें स्टडी मटेरियल रहेगा, टेस्ट सीरीज रहेंगी, पेड क्विज रहेंगी, सब कुछ आपको एक ही जगह पर मिलेगा और ये सब कुछ सफिशिएंट होगा आपके एग्जाम को क्रैक करने के लिए, एग्जाम को निकालने के लिए। लेटेस्ट ग्रुप स्टार्ट हो चुके हैं और उन ग्रुप में आपको एडमिशन लेने के लिए सिंपली जो ये नंबर मैं आपकी स्क्रीन पर लिख रहा हूँ, इन नंबर्स पर आप कॉल कर सकते हैं, eight five six four eight eight zero five three zero इस नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं। इसके अलावा nine six nine six zero six six zero eight nine इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं या फिर आप seven five two three eight six double four double five इन तीनों में से किसी भी नंबर पर कॉल करके आप हमसे संपर्क कर सकते हैं और ये लेटेस्ट ग्रुप जो है इसमें आप एडमिशन ले सकते हैं। जो उद्योग है वो लाभोन्मुख है, सब में प्रॉफिट होता है, तो भैया ये तो एकदम गलत बात है, ऐसा तो नहीं होता, ठीक है। इसके बाद सार्वजनिक क्षेत्र के उद्योगों में नौकरियाँ सुरक्षित होती हैं, ये वाली बात सही है। सो वन एंड थर्ड यहाँ पर सही होगा, यानी कि ऑप्शन बी जो है वो यहाँ पर हमारा सही आंसर आएगा। इसके बाद मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। सो इस क्वेश्चन की बात करें, यहाँ पर पूछा गया है भारत में सार्वजनिक क्षेत्र का सर्वाधिक प्रभुत्व है इस्पात उत्पादन में, सावधि ऋण देने वाली वित्त वित्तीय संस्थाएँ संगठित करने में, परिवहन में या फिर वाणिज्यिक बैंकिंग में। कहाँ पर सार्वजनिक क्षेत्र का सर्वाधिक प्रभुत्व है ये आपको बताना है। तो सही आंसर क्या आएगा आपका? ऑप्शन डी यानी कि कमर्शियल बैंकिंग में। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है कि निम्नलिखित में से कौन सा सार्वजनिक क्षेत्र का उपक्रम नहीं है। अब ये N T P C, S A I L, B H E L या फिर T I S C O TISCO, कौन सा है जो कि आपका एक पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज नहीं है, ये आपको यहाँ पर बताना है, ठीक है। तो सही आंसर क्या आएगा आपका? टी आई एस ओ यानी कि टिस्को। टिस्को जो है ये एक सार्वजनिक क्षेत्र का उद्यम नहीं है, पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज नहीं है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें टिस्को की तो इसका फुल फॉर्म क्या है आपका? Tata iron and steel company limited, ठीक है। ये है आपका टिस्को का फुल फॉर्म। अब ऑब्वियस सी बात है टाटा की है तो भैया प्राइवेट सेक्टर की पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज तो है नहीं, ये तो बात आपको समझ में आई गई। अब यहाँ पर दूसरी चीज़ ये होती है कि भाई ये कब फाउंड करी थी, किसने फाउंड करी थी और हेडक्वार्टर इसका कहाँ पर है, ये सारी चीज़ें पूछी जा सकती हैं। तो जमशेद जी टाटा इनके द्वारा, और इसका जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पर है आपका? मुंबई में। मुंबई में इसका हेडक्वार्टर है। जमशेद जी टाटा ने इसको इस्टेब्लिश करवाया और फाउंडिंग फादर्स वही थे इसके। अब एक चीज़ के बारे में और देख लेते हैं कि ये जो है कब इसको इस्टेब्लिश किया गया था, कौन से ईयर में। तो 1907, 1907, 1907 में टिस्को इस्टेब्लिश की गई थी, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इस क्वेश्चन में यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि कौन सा है जो कि सार्वजनिक उद्यम यानी कि पब्लिक एंटरप्राइज नहीं है। अब ये बी एच ई एल है, ये आपका आयुध निर्माण निर्माणी फैक्ट्री जो जबलपुर की है, या फिर आपका एल्कॉइड फैक्ट्री नीमच की, या फिर लेदर फैक्ट्री ग्वालियर की। सो कौन सी है जो कि एक सार्वजनिक उद्यम यानी कि पब्लिक एंटरप्राइज नहीं है? तो वो है आपका सही आंसर ऑप्शन डी यानी कि लेदर फैक्ट्री ग्वालियर। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। इस क्वेश्चन में यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक ही श्रेणी का नहीं है।
सेल, भेल, ओएनजीसी या फिर एस्सर ऑयल, कौन सा है जो एक ही श्रेणी का नहीं है? श्रेणी का मतलब यहाँ पर क्या है कि कौन सा है भैया जो पब्लिक सेक्टर का नहीं है। तो सही आंसर क्या आएगा आपका? ऑप्शन डी, यानी कि एस्सर ऑयल, ये इन तीनों की कैटेगरी में नहीं आता है। इसके बाद मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इस क्वेश्चन में यहाँ पर पूछा गया है कि बीपीसीएल में सरकार की जो धारिता है, मतलब सरकार का कितना इसमें शेयर है, 70% से ज़्यादा, 60 टू 70%, 50 टू 60% या फिर 50% से कम। तो सही आंसर क्या आएगा आपका? 50 से 60% के बीच में सरकार की यहाँ पर धारिता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। इस क्वेश्चन में यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन से भारत सरकार के सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रम हैं। अब ये Balmer Lawrie and company limited है, ये डेजिंग कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया है या फिर ये educational consultants of India limited है। सो कौन सा है जो कि आपका पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज है जो कि भारत सरकार के अंतर्गत आते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले की बात करें अगर हम Balmer Lawrie and company limited की, तो ये तो बात सही है, ये तो है। अब दूसरा है आपका डेजिंग कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया, ये नहीं है, ठीक है। वहीं educational consultants of India limited की बात करें तो ये भी है, यानी कि ऑप्शन कौन सा होगा हमारा? ऑप्शन सी। इसके बाद मूव ऑन करते हैं अगले क्वेश्चन पे। इस क्वेश्चन में यहाँ पर आपसे पूछा गया है एच ए एल किसके निर्माण से संबंधित है। मुझे लगता है कि आप सबको ये चीज़ बहुत अच्छे से पता होगी एच ए एल के बारे में, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड। जैसे ही हमने बोला एरोनॉटिक्स तो आपको समझ में आ जाएगा भैया विमान से रिलेटेड ये हो सकते हैं, ठीक है। अब वैसे तो यहाँ पर युद्ध मिसाइल, अंतरिक्ष मिसाइल, दूरसंचार उपकरण भी दिया हुआ है, बट अप्रोप्रिएट कौन सा है? अप्रोप्रिएट आपका विमान निर्माण से एसोसिएटेड है एच ए एल। एच ए एल का हेडक्वार्टर कहाँ है ये कमेंट सेक्शन में आप लोग बताइएगा। अब आज के लास्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा विद्युत उत्पादन के क्षेत्र से संबंधित है। अब ये एम एम टी सी है, एम टी एन एल है, ये एन सी एल है या फिर ये आपका एन एच पी सी है। सो जैसे ही आप नाम सुनेंगे ना कि एन एच पी सी, तो मुझे लगता है आपको एकदम अच्छे से समझ में आ जाएगा कि भाई एन एच पी सी ही हमारा यहाँ पर सही आंसर है, ठीक है। तो ऑप्शन डी जो है वो यहाँ पर हमारा क्या होगा, सही आंसर होगा। सो दोस्तों इसी के साथ आज के इस वाले सेशन को यहाँ पर एंड करते हैं। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए, प्रीवियस वीडियोस को ज़रूर देखिए। Thank you so much.